Hello guys, this is Kailash Chandra. ये सारी चीज़ें मैंने आपके खाने के लिए नहीं रखी। आज का हमारा जो टॉपिक है वो इनसे रिलेटेड है। तो आप सोचें कि टॉपिक क्या होगा। चलो मैं ही बता देता हूँ। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है bioenergetics. और जो आज की लेक्चर के ऑब्जेक्टिव्स हैं वो ये हैं कि bioenergetics क्या है, photosynthesis किसे कहते हैं, respiration क्या है और respiration और photosynthesis के बीच में डिफरेंसेस कौन से हैं। bioenergetics एक क्वांटिटेटिव स्टडी है जिसमें लिविंग ऑर्गेनिजम्स में किस तरह से एनर्जी कंजर्व होती है, किस तरह से रिलीज़ होती है, एनर्जी का रिलेशनशिप मतलब एनाबॉलिक और कैटाबॉलिक जो रिएक्शंस हैं उन, उनका जो रिलेशनशिप है वो, और एनर्जी कन्वर्जन्स हैं मतलब एनर्जी किस तरह से एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट होती है, वो सारा जो है bioenergetics में पढ़ा जाता है। मतलब biological systems means living organisms जो जिसमें जिनमें लाइफ हो उनमें किस तरह से एनर्जी कंजर्व होती है, किस तरह से एनर्जी कन्वर्ट होती है, ये सारा पढ़ा जाता है। bioenergetics के दो मेन प्रिंसिपल processes हैं, एक है photosynthesis, दूसरा है respiration. सोर्स ऑफ एनर्जी मतलब ये सारी चीज़ें आप जो देख रहे हैं इन सब में से हमें एनर्जी मिलती है, लेकिन ये एनर्जी आती कहाँ से है, इन फूड्स में वो एनर्जी कहाँ से आती है, ये हमें देखना है। प्राइमरी सोर्स जो है एनर्जी का कौन सा है। प्राइमरी सोर्स अगर हम देखें तो इस पूरी वर्ल्ड में जो भी फूड्स में एनर्जी कंजर्व होती है वो एनर्जी आती है सन से, मतलब सोलर एनर्जी जो है वो प्राइमरी सोर्स है। वहाँ से पहले एनर्जी आती है, एनर्जी प्लांट्स कैप्चर करते हैं, उनमें स्टोर होती है, उसके बाद जो है वो फूड्स हम खाते हैं तो वहाँ से रिलीज़ होती है और हमें मिलती है। तो कन्वर्जन जो है सोलर एनर्जी का केमिकल एनर्जी में जो कन्वर्जन है इसको कहते हैं photosynthesis. मतलब photosynthesis एक एनर्जी कैप्चरिंग प्रोसेस है। सन से प्लांट्स क्या करते हैं, कैप्चर करते हैं। सनलाइट जो है उसका विजिबल पार्ट जो है उसको प्लांट्स कैप्चर करते हैं और कैप्चर करके क्या करते हैं कि एनर्जी पुअर कंपाउंड्स को एनर्जी रिच कंपाउंड्स में कन्वर्ट करते हैं, इनऑर्गेनिक और ऑक्सीडाइज्ड कंपाउंड्स को कन्वर्ट करते हैं ऑर्गेनिक और रिड्यूस्ड कंपाउंड्स में।
ये सारा प्रोसेस जो है फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स की हेल्प से होता है। मतलब फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स जो हैं वो करते हैं कैच या कैप्चर लाइट को। अगर ये ना हो तो ना हो कैप्चर। ह्यूमंस में photosynthesis नहीं होती क्योंकि इनमें ये पिगमेंट्स नहीं होते। पिगमेंट्स जिस भी ऑर्गेनिज्म में हो, जिस लिविंग ऑर्गेनिज्म में हो, उसमें photosynthesis होती है। इनके दो मेन एग्जांपल्स हैं, एक है क्लोरोफाइल और दूसरा है कैरोटीनॉइड्स। क्लोरोफाइल के भी टाइप्स हैं A, B, C and D. Carotenoids के टाइप्स हैं कैरोटीन्स और ज़ैंथोफाइल्स। photosynthesis एक एनर्जी कैप्चरिंग प्रोसेस है जिसमें ग्रीन प्लांट्स जो हैं वो क्या करते हैं, ग्रीन प्लांट्स हों या दूसरे ऑर्गेनिजम्स हों जिनमें फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स हों, वो सनलाइट को यूज़ करके न्यूट्रिएंट्स बनाते हैं। मतलब जैसे ग्लूकोज है वो बनाते हैं, लेकिन उनके रिएक्टेंट्स कौन से हैं, कौन से रिएक्टेंट्स रिएक्ट करते हैं तो ग्लूकोज बनता है। कार्बन डाइऑक्साइड और water as a reactants utilize होते हैं इस प्रोसेस में, photosynthesis में। कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं, एनर्जी पुअर कंपाउंड्स हैं या ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म में हैं, लेकिन ये रिड्यूस्ड फॉर्म में और जो है एनर्जी रिच कंपाउंड्स में कन्वर्ट होते हैं। किस प्रोसेस के थ्रू? photosynthesis के थ्रू। photosynthesis जो है वो क्लोरोफाइल की वजह से या दूसरे जो पिगमेंट्स हैं कैरोटीन्स या ज़ैंथोफाइल्स, उनकी हेल्प से होता है। photosynthesis में वाटर और carbon dioxide as a reactant utilize होते हैं और ग्लूकोज बनता है, प्लस बाय प्रोडक्ट जो बनता है उसे ऑक्सीजन कहते हैं। जो हम ऑक्सीजन यूज़ करते हैं वो प्लांट्स बनाते हैं as a by product. Photosynthesis में आप देख सकते हैं कि सनलाइट जो है वो लीव्स, जो प्लांट्स के लीव्स हैं या जो भी ग्रीन पार्ट है प्लांट का, उसमें क्लोरोफाइल होता है तो वो कैप्चर कर सकता है लाइट को। लाइट को कैप्चर करके कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को एज ए रिएक्टेंट यूटिलाइज करके वो ऑक्सीजन और शुगर्स बनाते हैं, जैसे ग्लूकोज है। Respiration अगर देखें तो respiration बिल्कुल अपोजिट प्रोसेस है photosynthesis से। इसमें photosynthesis में जो रिएक्टेंट्स होते हैं वो उसके photosynthesis के रिएक्टेंट्स जो हैं वो respiration के प्रोडक्ट्स होते हैं, और जो photosynthesis के प्रोडक्ट्स हैं वो respiration में एज ए रिएक्टेंट्स यूज़ होते हैं, मतलब बिल्कुल अपोजिट प्रोसेस है। photosynthesis में इनऑर्गेनिक और जो एनर्जी पुअर कंपाउंड्स हैं वो कन्वर्ट होते हैं एनर्जी रिच और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में, और respiration में जो ऑर्गेनिक और एनर्जी रिच कंपाउंड है वो टूटता है और एनर्जी रिलीज़ होती है और कार्बन डाइऑक्साइड बनती है। ये सारा जो है इंट्रोडक्शन था bioenergetics का कि bioenergetics है क्या, उसके प्रिंसिपल प्रोसेसेस कौन से हैं। नेक्स्ट लेक्चर्स में हम डिस्कस करेंगे photosynthesis को डिटेल में और respiration जो है उसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। Thank you very much.